एक बार फिर से मेरे Niyojit teacher news 2.0 में आप सभी शिक्षक साथियों का स्वागत है। आइए देखते हैं शिक्षकों के लिए अपडेट। 27 जिलों में इन सभी शिक्षकों का वेतन पर रोक, वेतन स्थगित करने का आदेश हुआ है जारी। आखिर ये कौन से शिक्षक है, किन कारण से 27 जिला का वेतन शिक्षकों का स्थगित किया गया है, तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। उससे पहले मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि आने वाला हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले आपको। तो आइए देखते हैं वीडियो को विस्तार से। सत्ताईस जिलों के मदरसा कर्मियों का वेतन अनुदान स्थगित। राज्य के 27 जिलों के मदरसा कर्मियों का वेतन अनुदान स्थगित कर दिया गया है। हाई कोर्ट के आदेश पर जाली अनापत्ति प्रमाण पत्र अनुदान लेने को लेकर चौबीस सौ उनसठ मदरसों की जांच करवाई जा रही है। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव दीपक कुमार सिंह ने इसे लेकर आदेश जारी किया है। अपर मुख्य सचिव ने डीओ और डीपीओ को निर्देश दिया है कि जब तक जांच नहीं हो जाती है कि कौन मदरसा विभागीय संकल्प के अनुरूप संचालित है और कौन सा नहीं है, तब तक इनके सभी कर्मियों का वेतन अनुदान स्थगित रहेगा। सीतामढ़ी में जाली प्रमाण पत्र पर अनुदान लेने का मामला सामने आने पर हाईकोर्ट राज्य के चौबीस सौ उनसठ मदरसों की जांच का आदेश दिया था। शिक्षा विभाग ने 30 जनवरी को जिला स्तर पर गठित जांच कमेटियों के अध्यक्ष को पटना बुलाया गया। तीन सदस्यीय कमेटी में डीएम और प्राधिकृत वरीय उपसमाहर्ता अध्यक्ष हैं। डीओ डीओ सदस्य सचिव और संबंधित प्रखंड के बीओ भी इसमें सदस्य है। तो शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव ने जारी किया आदेश। चौबीस सौ उनसठ मदरसों की कोर्ट के आदेश के बाद हो रही है जांच, यानी आदेश तक इन सभी कर्मियों का वेतन स्थगित करने का आदेश जारी किया गया है अपर मुख्य सचिव दीपक कुमार सिंह के द्वारा। तो वीडियो में इतना ही। वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए धन्यवाद। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को एक लाइक और करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें इस तरह का शिक्षा विभाग से लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए।